जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल्स हमारे शरीर के अंदर प्रवेश करता है, जैसे कि कोई वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई या प्रोटोजोआ, तो हमारे शरीर का इम्यूनिटी अलर्ट हो जाता है और उन्हें डिस्ट्रॉय कर देता है। लेकिन कई बार कुछ कारण से हमारे शरीर का इम्यूनिटी कमज़ोर पड़ने लगता है और तब इस परिस्थिति में जब ये फॉरेन पार्टिकल्स हमारे शरीर के अंदर आते हैं तो हमारा इम्यूनिटी उसे डिस्ट्रॉय नहीं कर पाता और इस कंडीशन पे हमारा शरीर के पास जो अदर हथियार हैं, स्ट्रॉन्ग हथियार, उनका वह यूज करता है इन्हें मारने के लिए। जैसे कि कोई वायरस यदि हमारे शरीर के अंदर आ जाता है और जब ये हमारे नोज़ या माउथ के द्वारा अंदर प्रवेश करता है तो इसे मारने के लिए हमारा शरीर सर्दी, खांसी, बुखार और सरदर्द जैसे हथियार का यूज करता है। यदि इन्फेक्टेड वाटर या फूड के थ्रू यदि कोई बैक्टीरिया हमारे स्टमक में चला जाता है तो शरीर उसे बाहर निकालने के लिए, डिस्ट्रॉय करने के लिए उल्टी, दस्त, सरदर्द, बुखार जैसे हथियार का यूज करता है। लेकिन जब भी हमें बुखार आता है तो हम क्या करते हैं, पैरासीटामोल जैसे मेडिसिन खाने लग जाते हैं और अपने fever को डाउन कर देते हैं। fever तो आ रहा था इस कारण से कि वह इन फॉरेन पार्टिकल्स को डिस्ट्रॉय करके आपके शरीर से बाहर निकाल लें, लेकिन जब भी हमने अपने fever को डाउन कर दिया तो इनको रेप्लिकेट होने का और बढ़ने का और प्रॉब्लम को बढ़ने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसे ही हम पैरासीटामोल खाते हैं हमारे शरीर का टेम्परेचर तो डाउन हो जाता है। पैरासीटामोल करता क्या है कि हमारे ब्रेन का उस पार्ट को स्विच ऑफ कर देता है जो हमारे बॉडी के टेम्परेचर को राइज करता है। और आपने देखा है कि जैसे ही पैरासीटामोल का असर ख़त्म होता है दोबारा हमें fever आने लगता है, इसलिए कि हमारा शरीर जो है, जो भी फॉरेन पार्टिकल्स हमारे शरीर के अंदर चले गए हैं उनको मार के बाहर निकालने के लिए अब टेम्परेचर को इन, इन, इंक्रीज कर रहा है। लेकिन बार-बार मेडिसिन लेने के कारण यह हो नहीं पाता है और फिर प्रॉब्लम जो है, हमारा fever जो है लंबे समय तक चलता है और जल्दी ठीक नहीं हो पाता है। फाइनली इन बीमारियों को ठीक करने का काम तो हमारा इम्यूनिटी ही करता है, हमारे शरीर का डिफेंस सिस्टम ही करता है, लेकिन हम अपने शरीर को काम करने ही नहीं देते हैं। और कई बार होता क्या है कि वायरस हमारे ओरल रीजन को इन्फेक्टेड करने के बाद जब इन्हें रेप्लिकेट करने का मौका मिल जाता है तो बढ़ते हुए, इन्फेक्टेड करते हुए लंग्स तक पहुंच जाते हैं और ब्रीदिंग डिफ़िकल्टीज और निमोनिया जैसे सिचुएशंस पैदा हो जाते हैं और हमारा प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर उनको ठीक करने के लिए कई तरह के मेडिसिन, कई तरह के एंटीबायोटिक और स्टेरॉयड जैसे मेडिसिन दिया जाता है। और जब प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो फिर ऑक्सीजन सिलेंडर और वेंटिलेटर का यूज किया जाता है। और कई केसेस में हमने देखा है कि पेशेंट्स की मृत्यु भी हो जाती है और जो लोग बच भी जाते हैं तो उनको इन दवाइयों के और इन ट्रीटमेंट के कई तरह के side effects होने लगते हैं। तो ये जो ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल है इसके कई तरह के नुकसान हैं। पहला नुकसान तो यह है कि हमारे शरीर का इम्यूनिटी कम होने लगता है, हम अपने शरीर की इम्यूनिटी को काम ही करने नहीं देते हैं, जिसके कारण ये समय के साथ कमज़ोर होने लगता है और आगे जाके इस तरह की समस्या होने की संभावना और ज़्यादा बढ़ जाती है। यदि अभी हम किसी तरह से इसे मैनेज कर भी लें तो आगे जाके प्रोबेबिलिटी फिर से इन्फेक्ट इन्फेक्शन होने की, इन फॉरेन पार्टिकल्स के थ्रू, वायरस बैक्टीरिया के थ्रू इन्फेक्टेड होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। फिर इन मेडिसिन का कई तरह का side effects होता है। दूसरा नुकसान यह है। और तीसरा नुकसान यह है कि जब हम बार-बार मेडिसिन के थ्रू इन एक्यूट डिजीज़ को कॉम्प्रेस करने लगते हैं, दबाने लगते हैं, मेडिसिन के थ्रू ठीक करने का प्रयास करते हैं, तो आगे फ्यूचर्स में जाके यह कई तरह के क्रॉनिक डिजीज़ को जन्म दे सकते हैं। तो हमें कुछ ऐसे ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल को अपनाना चाहिए, ऐसे natural treatment को अपनाना चाहिए जो कि साइड इफ़ेक्ट फ्री हों और जिससे हमारी इम्यूनिटी कम ना हो बल्कि और स्ट्रॉन्ग हो, फ्यूचर में जाके किसी भी प्रकार का अदर डिजीज़ होने की संभावना ना हो और दोबारा इस तरह के डिजीज़ आने की भी संभावना ना हो। तो आपको एक ऐसा ट्रीटमेंट अपनाना होगा जो बहुत ही सेफ़ हो और साइड इफ़ेक्ट फ्री हो और बहुत ही जल्दी आपको किसी भी प्रकार के flu से निजात दे दे और आपकी इम्यूनिटी को सपोर्ट करे और आपकी इम्यूनिटी को और ज़्यादा इन्हेंस करे। तो इस ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल का नाम है थ्री Step Flu Diet. किसी भी तरह का flu क्यों ना हो, जब भी आपको कोई फर्स्ट साइन flu का आए, सर्दी खांसी बुखार सर दर्द जैसे भी आए, आपको तुरंत क्या करना है, इस डाइट प्रोटोकॉल को अपनाना है, जिसमें आप मात्र अपने डाइट को चेंज करके कुछ ही समय में इस flu से निजात पा सकते हैं और बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। तो आपको करना क्या है कि जब भी आपको flu लाइक सिम्टम्स आए तो सबसे पहले आपको करना है कि अपने फूड को आपको बंद कर देना है, कुछ भी खाना या पीना नहीं है और आपको लिक्विड डाइट पे आ जाना है। लिक्विड डाइट पे आपको डे वन पे क्या करना है कि आपको अपने बॉडी वेट के अकॉर्डिंग, जैसे कि अगर आपका बॉडी वेट 60 केजी है तो आप 10 से डिवाइड कर देंगे, इक्वल टू 6 आ जाएगा। तो 6 ग्लास आपको कोकोनट वाटर लेना है, 6 ग्लास कोकोनट वाटर और 6 glass citrus fruit juice. Citrus fruit juice में आप संतरे का जूस ले सकते हैं, कीनू का जूस ले सकते हैं, मौसमी का जूस ले सकते हैं या तो फिर अनानास का जूस ले सकते हैं। तो 6 ग्लास कोकोनट वाटर और 6 ग्लास साइट्रस फ्रूट जूस आपको दिन भर में लेना है। यह जूस आपको अल्टरनेट लेना है, एक बार कोकोनट वाटर और दूसरी बार आपको साइट्रस फ्रूट जूस। हर एक एक घंटे में आपको ये जूस लेना है। कुछ बातों का ध्यान रखना है कि जूस का साइज़ जो हो ग्लास का वो लगभग 400 एम एल हो और जूस आप लें तो सिप सिप करके धीरे धीरे पिए।
पीने में लगभग 15 से 20 मिनट का टाइम एक गिलास जूस को लगना चाहिए। आप आराम आराम से धीरे धीरे पिएं, मुंह में घुमाते हुए, ताकि सलाइवा भी अंदर जा सके। और जब जूस आप निकालें तो साइट्रस फ्रूट जूस को आप फाइबर के साथ लें, उसे छाने ना। इन बातों का ध्यान रखेंगे और दिन भर में आपको और कुछ नहीं खाना है। हाँ, आप चाहें तो नॉर्मल वाटर ले सकते हैं। अब डे टू में आपको क्या करना है, फर्स्ट डे में ही आप देखेंगे कि आपका बॉडी का टेम्परेचर जो है बहुत ज़्यादा राइज नहीं होगा, कांस्टेंट हो जाएगा। इतना लिक्विड लेने के बाद बॉडी को आप इतना हाइड्रेट कर देंगे तो आपका बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाएगा। और जब आप साइट्रस फ्रूट जूस लेंगे तो इसमें विटामिन सी बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, तो यह आपकी इम्यूनिटी को सपोर्ट करेगा और आपका इम्यूनिटी बहुत जल्दी किसी भी वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई या प्रोटोजोआ कुछ भी हो तो उसको डिस्ट्रॉय करने लग जाएगा और आप डे वन में ही आप कंफर्ट फील करने लग जाएंगे और आपका प्रॉब्लम वहीं पे स्टेबल हो जाएगा, डिजीज वहीं पे स्टेबल हो जाएगा। अब डे टू में आपको क्या करना है, डे टू में आपको Flu Diet लेना है। Flu Diet में आपको करना क्या है कि आपके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग बॉडी वेट को आप 20 से डिवाइड करेंगे। जैसे कि अगर आपका बॉडी वेट 60 केजी है तो आपको 20 से डिवाइड कर देना है तो इक्वल टू आ जाएगा 3। आपको 3 ग्लास साइट्रस फ्रूट जूस फिर से लेना है और 3 ग्लास ही कोकोनट वाटर लेना है। फिर से 400 एम एल का ग्लास हो, इसका ध्यान रखेंगे। और सेम तरीका जैसे आप डे वन में बताया गया वैसे डे टू में आपको लेना है 3 ग्लास साइट्रस फ्रूट जूस और 3 ग्लास कोकोनट वाटर। और इसके साथ ही साथ आपको करना क्या है कि आपको अपने बॉडी वेट को 5 से मल्टीप्लाई करना है। सपोज that body weight आपका 60 केजी है तो आपको 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये लगभग 300 आ जाएगा। तो आपको 300 ग्राम खीरा और टमाटर लेना है। दिन भर में कभी भी आप 300 ग्राम खीरा और टमाटर खा सकते हैं। आ, ध्यान ये रखना है कि क्वांटिटी आपका कम ना हो, ज़्यादा आप चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन इतना मिनिमम तो आपको लेना ही है। डे टू आते आते आप देखेंगे कि आप लगभग ठीक हो चुके होंगे और आप कंफर्ट फील कर रहे होंगे। अब डे थ्री में आपको करना क्या है, आपको सॉलिड डाइट लेना है। सॉलिड डाइट में आपको करना है कि आपको मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में फिर से अपने बॉडी वेट बाय 30 ऑफ कर देंगे, इक्वल टू आ जाएगा 2, मतलब 2 गिलास आपको कोकोनट वाटर लेना है और 2 गिलास आपको साइट्रस फ्रूट जूस लेना है। और लंच ये आपको 12 बजे तक ले लेना है। ब्रेकफास्ट में फिर से सेम अल्टरनेट, एक बार कोकोनट वाटर, एक बार साइट्रस फ्रूट जूस, ऐसा आप दोपहर तक ले लेंगे। लंच में आपको खीरा और टमाटर लेना है, फिर से सेम रेशियो से, जैसे कि आपका बॉडी वेट यदि आपका 60 केजी है तो उसको आप 5 से मल्टीप्लाई करेंगे, इक्वल टू 300 ग्राम्स। आपको खीरा और टमाटर लंच में ले लेना है, इतना मिनिमम लेना है। और फिर नाइट तक आप देखेंगे कि आप बिल्कुल ठीक हो चुके होंगे और नाइट में आप अपना होम मेड ट्रेडिशनल मील ले सकते हैं। ध्यान आपको ये रखना है कि बहुत ज़्यादा सॉल्ट, स्पाइस मिर्च मसाले और तेल वगैरह ना हो, सिंपल भोजन हो और किसी भी प्रकार का एनिमल प्रोडक्ट उसमें ना हो, एनिमल प्रोटीन उसमें ना हो। आप होममेड सिंपल सात्विक भोजन ले लेंगे तो आप देखेंगे कि डे थ्री तक आप बिल्कुल ठीक हो चुके होंगे और डे फोर आते आते आप हंड्रेड परसेंट रिकवर हो चुके होंगे और डे फोर में आप अपने काम में जा सकते हैं, आपका एनर्जी लेवल बढ़ चुका होगा और आप बिल्कुल ठीक हो चुके होंगे। इसके साथ ही साथ प्रतिदिन आपको आधे से एक घंटा सुबह या शाम या दोनों टाइम धूप में बैठना है। फ्रेश एयर और फ्रेश सनलाइट जब आपके शरीर को मिलेगा तो यह आपकी इम्यूनिटी को और ज़्यादा सपोर्ट करेगा, जिससे आपका flu बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा। आपको ध्यान ये रखना है कि जब आप सन बेदिंग करें तो कम से कम कपड़े का यूज करें और डायरेक्ट सनलाइट आपकी स्किन को पड़े तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा। तो यह ट्रीटमेंट बहुत ही सेफ़ है और बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ये किसी भी तरह के फॉरेन पार्टिकल से होने वाले flu को ठीक करने की क्षमता रखता है और नेचुरल है और इससे आपकी इम्यूनिटी को और सपोर्ट मिलेगा और आगे जाके आपकी इम्यूनिटी और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगी और इस तरह के इन्फेक्शन के चांस बहुत कम हो जाएंगे और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। फ्यूचर में किसी प्रकार की इससे बीमारी होने की संभावना भी नहीं है। तो इस वीडियो में दिया हुआ जानकारी अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को like, comment, share and subscribe कर दें और इस तरह के natural treatment को ज़रूर अपनाएं ताकि आप एक हेल्दी और हैप्पी लाइफ जी सकें। और यदि आप किसी भी प्रकार के disease से सफ़र कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि हेल्दी लाइफ जिए, मेडिसिन फ्री लाइफ जिए, या तो आप आजीवन हेल्दी और मेडिसिन फ्री रहना चाहते हैं, या फिर आप मेरे सुपरविज़न में online yoga का क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए कॉन्टैक्ट डिटेल से आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे इसी तरह के किसी यूजफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।